नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन, आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल इस cricket bulletin में। आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं कि cricket में इस्तेमाल होने वाले अंग्रेजी शब्दों का हिंदी मतलब क्या होता है उसके बारे में। लेकिन दोस्तों आप cricket को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना। तो दोस्तों आइए बात करते हैं। cricket में इस्तेमाल होने वाले अंग्रेजी के ये शब्द बेहद ही इंटरेस्टिंग है, जिसका हिंदी मतलब आपको जानना चाहिए। क्या आपको मालूम है कि cricket में इस्तेमाल होने वाले इन अंग्रेजी शब्दों का क्या मतलब होता है? लेकिन दोस्तों cricket में कई ऐसी टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है जिसका अर्थ असल में बहुत कम लोग जानते हैं। हालांकि आम बोलचाल की भाषा में इसका इस्तेमाल सब करते हैं। अंग्रेजी के ये शब्द बेहद ही इंटरेस्टिंग है जिसका हिंदी मतलब आपको जानना चाहिए। इसलिए आज हम आपको ऐसे ही cricket में Use होने वाले अंग्रेजी शब्दों के बारे में बताएंगे हिंदी मतलब, जिसको दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी। तो दोस्तों आइए बात करते हैं। दोस्तों सबसे पहला है अपील। दोस्तों cricket में Use होने वाले अपील का हिंदी में मतलब होता है जो किसी खिलाड़ी के आउट होने की आशा के साथ अंपायर के समकक्ष की जाने वाली प्रतिक्रिया, उसे अपील कहते हैं। दोस्तों इसके बाद दोस्तों दूसरे वर्ड की बात की जाए तो दूसरा वर्ड है एवरेज ऑफ रन्स। दोस्तों एवरेज ऑफ रन्स को हिंदी में रनों का औसत कहा जाता है। नंबर तीन पर आता है बैट बाउंस। दोस्तों बैट बाउंस को हिंदी में असमान उछाल कहा जाता है या फिर अजीबो गरीब उछाल कहा जाता है। इसके बाद दोस्तों चौथा वर्ड है बीमर। दोस्तों बीमर को हिंदी में फिर बल्लेबाज को घायल कर सकने वाली गेंद कहा जाता है। दोस्तों पांचवें वर्ड की बात की जाए तो पांचवा वर्ड है बेस्ट बैटिंग परफॉर्मेंस, जिसका हिंदी में मतलब होता है सर्वोत्तम बल्लेबाजी प्रदर्शन। इसके बाद छठा वर्ड है बेस्ट बॉलिंग परफॉर्मेंस, जिसको हिंदी में मतलब होता है सर्वोत्तम गेंदबाजी प्रदर्शन। दोस्तों सातवां वर्ड है बाउंसर। बाउंसर को हिंदी में मतलब होता है उछाल वाली गेंद। दोस्तों आठवां शब्द है बॉलिंग स्पेल। दोस्तों बॉलिंग स्पेल को हिंदी में गेंदबाजी का दौर कहा जाता है। दोस्तों नौवां वर्ड है बाय। दोस्तों बल्लेबाज के बल्ले से छुए बिना मिलने वाले रन को बाई कहा जाता है, जिसमें कि दोस्तों बल्लेबाज के खाते में यह रन नहीं गिने जाते, टीम के खाते में गिने जाते हैं, इसीलिए दोस्तों उसे बाई के नाम से जाना जाता है। दोस्तों नंबर दस पर आता है सेंचुरी। दोस्तों सेंचुरी का हिंदी में मतलब होता है शतक। इसके बाद दोस्तों नंबर ग्यारह पर चॉकिंग। चॉकिंग का हिंदी में मतलब होता है असामान्य या गलत तरीके से गेंदबाजी करना। दोस्तों नंबर बारह पर आता है कपल ऑफ रन्स, जिसका हिंदी में मतलब होता है दो रन। दोस्तों तेरहवां शब्द है डेब्यूटेंट। दोस्तों इसका हिंदी में मतलब होता है पहला मैच खेल रहा खिलाड़ी। इसके बाद दोस्तों नंबर चौदह पर आता है डिक्लेरेशन ऑफ इनिंग। दोस्तों इसे हिंदी का मतलब होता है पारी की घोषणा करना। इसके बाद दोस्तों पंद्रहवां शब्द है डबल सेंचुरी। दोस्तों डबल सेंचुरी का हिंदी में मतलब होता है दोहरा शतक, यानी कि दो सौ रन। इसके बाद दोस्तों सोलहवां शब्द है एक्स्ट्रा प्लेयर्स, यानी कि दोस्तों हिंदी में मतलब होता है अतिरिक्त खिलाड़ी। इसके बाद दोस्तों सत्रहवां शब्द है फील्डिंग।
इसे हिंदी में क्षेत्र रक्षण के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इसके बाद अठारहवां शब्द है हैट्रिक। दोस्तों, इसे हिंदी में मतलब होता है तिकड़ी, यानी कि तीन विकेट एक साथ लेना। इसके बाद दोस्तों उन्नीसवां शब्द है हाईएस्ट स्कोर। दोस्तों, इसका मतलब हिंदी में होता है अधिकतम स्कोर या रन। दोस्तों, इसके बाद बीसवां शब्द है हिट विकेट, यानी कि दोस्तों इसे हिंदी में मतलब होता है स्वयं ही अपने विकेट को उखाड़ देना। इसके बाद दोस्तों इक्कीसवां शब्द है इनसाइड एज। दोस्तों इसे हिंदी में कहा जाता है भीतरी किनारा। इसके बाद दोस्तों बाईसवां शब्द है आउटसाइड एज। दोस्तों उसे हिंदी में बाहरी किनारे के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों तेईसवां शब्द है लेग बिफोर विकेट, यानी कि एलबीडब्ल्यू। उसे दोस्तों हिंदी में पग बाधा कहा जाता है। दोस्तों चौबीसवां शब्द है लेग बाय। दोस्तों उसे हिंदी में कहा जाता है बल्लेबाज के पैर से टकराकर गेंद के दूर चले जाने पर उसे लिया जाने वाला रन उसे लेग बाय के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों पच्चीसवां शब्द है मेडन ओवर। उसको हिंदी में मतलब होता है बिना रन का ओवर। दोस्तों छब्बीसवां शब्द है मैन ऑफ द मैच. उसे हिंदी में मतलब होता है मैच का सर्वोत्तम खिलाड़ी। दोस्तों इसके बाद सत्ताईसवां शब्द है मैंडेटरी ओवर्स। दोस्तों उसे हिंदी में मतलब होता है अनिवार्य ओवर। दोस्तों अट्ठाईसवां शब्द है नाइट वॉचमैन, जिसे हिंदी में रात्रि प्रहरी के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों उसका उपयोग यह होता है कि दिन के अंत में कोई पुछल्ले बल्लेबाज को मुख्य बल्लेबाज की जगह पर भेजा जाता है उसकी मुख्य बल्लेबाज की विकेट को बचाने के लिए। दोस्तों इसके बाद आता है 29 पर। दोस्तों उनतीसवां शब्द है ऑब्स्ट्रक्टिंग द फील्ड. दोस्तों उसे हिंदी में कहा जाता है क्षेत्र रक्षण में बाधा पहुंचाने वाला। तीसवां शब्द है ओडीआई, यानी कि वनडे इंटरनेशनल मैच। दोस्तों उसे हिंदी में एक दिवसीय अंतरराष्ट्रीय मैच के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों इकतीसवां शब्द है पिच। दोस्तों पिच को हिंदी में खेल पट्टी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों बत्तीसवां शब्द है रन रेट। दोस्तों रन रेट को हिंदी में रनों का दर भी कहा जाता है। तैतीसवां शब्द है रनअप। दोस्तों रनअप का हिंदी में मतलब होता है गेंदबाज द्वारा गेंद फेंकने के लिए लिया जाने वाला स्थान। दोस्तों चौंतीसवां शब्द है रनर। दोस्तों रनर को हिंदी में मतलब होता है ऐसा बैट्समैन जो किसी खिलाड़ी के घायल होने पर उसकी जगह पर रन लेने के लिए दौड़ता है। दोस्तों पैंतीसवां शब्द है सिम ऑफ बॉल। दोस्तों उसे हिंदी में गेंद का सीवन भी कहा जाता है। इसके बाद दोस्तों छत्तीसवां शब्द है स्पेक्टेटर्स। दोस्तों उसे हिंदी में दर्शक के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों सैंतीसवां शब्द है स्पिन बॉलर। दोस्तों उसे स्पिन बॉलर को हिंदी में फिरकी गेंदबाज के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों अड़तीसवां शब्द है टेलेंडर्स। दोस्तों टेलेंडर्स का हिंदी मतलब होता है अंत के दो या तीन बल्लेबाज। इसके बाद दोस्तों उनचालीसवां शब्द है टेस्ट सीरीज। दोस्तों उसे हिंदी में टेस्ट श्रृंखला के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों चालीसवां शब्द है टू डाइव। दोस्तों उसे हिंदी में गोता लगाना कहते हैं। इसके बाद इकतालीसवां शब्द है to speed up the run rate. दोस्तों उसे हिंदी में रनों की गति को बढ़ाना कहा जाता है। इसके बाद दोस्तों बयालीसवां शब्द है ट्रिपल सेंचुरी, जिसे दोस्तों हिंदी में तिहरे शतक के नाम से जाना जाता है, जिसे 300 रन कहते हैं। दोस्तों तैतालीसवां शब्द है अंपायर। दोस्तों अंपायर को हिंदी में निर्णायक के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों चवालीसवां है अनइवन बाउंस ऑफ पिच। दोस्तों उसे हिंदी में असमान उछाल भी कहा जाता है। इसके बाद दोस्तों पैंतालीसवां शब्द है वार्म अप। दोस्तों वार्म अप को हिंदी में अभ्यास भी कहा जाता है और बल्लेबाज या गेंदबाज द्वारा बल्लेबाजी या गेंदबाजी करने से पहले अपने शरीर को हिलाना डुलाना उसे वार्म अप के नाम से जाना जाता है। दोस्तों छियालीसवां शब्द है विकेट कीपर। दोस्तों विकेट कीपर को हिंदी में विकेट रक्षक के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों सैतालीसवां शब्द है यॉर्कर। यॉर्कर को हिंदी में एक ऐसी गेंद जिसका टप्पा बल्लेबाज के पैरों के पास डाला जाता है उसे यॉर्कर के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये है क्रिकेट की कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजी जो English में है और इनका मतलब आज हमने आपको बताया है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो, क्योंकि मैं ऐसी अमेजिंग वीडियो लेकर आता रहूंगा।